लेट मी टीच यू वाट ब्रैंड पोजिशनिंग एक्चुले इस मैं आपको अगर यह कहूँ यह पैन है दस रुपए की है तो आप खरीदोगे शायद आप नहीं भी खरीदो क्यों क्योंकि आपकी ब्रैंड इमेज में फर्क पढ़ सकता है सस्ती पैन है बोलके पर अगर यही पैन मैं आपको कहूँ कि यह पैन सचिन तेंदुलगर ने इस पैन से साइन करी है तो क्या होगा अब इसकी जो ब्रैंड एक्विटी है जो ब्रैंड वैल्यू है ब्रैंड पोजिशनिंग है वो बढ़ गई उसे बढ़ाने को कहा जाता है वैल्यू एडिशन अब यह सस्ती पैन में काउंट नहीं किया जाता अब यह काउंट किया जाता है वैल्यू एडिशन तो लोग अपने लाइफस्टाइल में वैल्यू एड करने के लिए इसे जरूर रखना पसंद करेगे So that is what is called brand positioning.